बाज़ार से क्यों लाना जबकि घर पर ही बिल्कुल मार्केट जैसा तीखा, चटपटा, टैंगी फ्लेवर वाला pizza sauce हम घर पर ही बना सकते हैं, वो भी मार्केट से आधे दाम में और बिल्कुल हाइजेनिक तरीके से, सिर्फ़ घर के एक से दो इंग्रेडिएंट्स के साथ में। इसे आप पिज्जा के ऊपर, ब्रेड के ऊपर या फिर पराठों के साथ या फिर कोई भी डिश में easily as a spread use कर सकते हैं। Hello friends, welcome to my channel. तो चलिए मिलकर बनाते हैं ये मज़ेदार सी टैंगी सी pizza sauce. इसके लिए मैंने यहाँ पे टमाटर ले लिए हैं। हाइब्रिड या देसी कोई से भी ले सकते हैं। मैंने हाइब्रिड लिए हैं और छह टमाटर लिए हैं। इनफ होंगे छह टमाटर से काफ़ी सारा pizza sauce बनके तैयार हो जाएगा। तो इसका जो ऊपर का पार्ट है जहाँ से डंठल निकलता है वो मैंने सारा इस तरह से कट करके अलग कर दिया है। और अब इसकी स्किन अच्छे से निकल जाए, इसके लिए हमें यहाँ पे बिल्कुल हल्का सा कट लगाना है। आपको डीप कट नहीं लगाना है, बस इसकी जो स्किन है टमाटर की, कट उसी के अंदर होना चाहिए। तो बिल्कुल हल्का सा आप एक क्रॉस कर लीजिए, सारे टमाटरों में आप एक तरफ़ इसी तरह से क्रॉस कर लीजिए, ताकि जब हम इन्हें बॉईल करेंगे तो इनका जो छिलका है वो इजीली निकल आएगा। दूसरी तरफ़ एक कढ़ाई या पैन में हम थोड़ा सा पानी बॉईल होने के लिए रख देंगे और जब पानी हल्का गुनगुना हो जाए तब इसमें हम ये सारे टमाटर छोड़ देंगे और इन्हें आठ से दस मिनट के लिए हमें हाई फ्लेम पर इसी तरह से बॉईल कर लेना है। आप चाहें तो कुकर में बॉईल कर सकते हैं। साथ ही मैंने कुछ सूखी लाल मिर्च डाली है। आप चाहें तो काश्मीरी सूखी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। उससे क्या होगा, कलर बहुत ही अच्छा आएगा। लेकिन मैंने यहाँ पे थोड़ा सा स्पाइसी टच देने के लिए नॉर्मल वाली लाल मिर्च डाली है जो हल्की सी तीखी होती है। तो यहाँ पे लिड लगा के इसको सात आठ मिनट के लिए इस तरह से बॉईल कर लेंगे। आप देख सकते हैं जो इनका पील है, छिलका है, वो निकलने लगा है। और ये मैंने यहाँ पे गैस की फ्लेम भी ऑफ़ कर ली है। तो सारे टमाटर को आप किसी टोंग से इस तरह से पकड़ के निकाल लीजिए या फिर स्टेनर से भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखें इस तरह से निकाल के और एक प्लेट में रख लेने हैं। साथ ही जो सूखी लाल मिर्च है, इन्हें भी हम निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस टैंगी चटनी को बनाने के लिए हमें सिर्फ़ ये दो इंग्रेडिएंट्स चाहिए होते हैं। सारी चीज़ों को मैंने प्लेट में निकाल लिया है और अब हम इनके छिलके निकाल देंगे। तो ये बहुत ही गर्म है, इसलिए मुझे इनके छिलके निकालने में दिक्कत आ रही है। तो यहाँ पे आप किसी चिमटे का या फिर किसी भी तरह की ऐसी चीज़ का यूज़ कर सकते हैं जिससे आप इन छिलकों को ईजिली निकाल सकते हैं। तो ये टमाटर अभी बहुत ही ज़्यादा गर्म है, इसलिए थोड़े से जब ठंडे हो जाएँ तब आप ये काम कर सकते हैं। क्योंकि ये टमाटर हमें ग्राइंड करने हैं, इसलिए मैं इन्हें बीच में से कट कर रही हूँ इस तरह से ताकि ये जल्दी से ठंडे हो जाएँ। आप इन्हें मैश भी कर सकते हैं। इन्हें ठंडा करना ज़रूरी है, क्योंकि हम इन्हें ग्राइंड करेंगे तो हम इन्हें गरम गरम ग्राइंड नहीं कर सकते हैं। हल्का सा जब ये ठंडा हो जाए तब हम इन्हें ग्राइंड करेंगे। दस मिनट बाद में ये थोड़े से ठंडे हो गए हैं तो मैंने यहाँ पे ग्राइंडर ले लिया है और इसमें सारे टमाटर को और सारी मिर्चियों को हमें इसमें डाल के इनका एक प्यूरे बना लेना है। आपको पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है क्योंकि टमाटरों के अंदर काफ़ी इनफ रस होता है, इसलिए हमें इनमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। और जो मिर्ची के बीज थे वो मैंने सारे रिमूव कर दिए ताकि ज़्यादा स्पाइसी ना हो। अब इसे हम बिल्कुल बारीक पेस्ट जैसा बना लेंगे। अगर कुछ मोटे पीसेस रह जाते हैं तो आप इसे छान भी सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता इसे छानने की ज़रूरत है। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बनके तैयार हो गया है।
दूसरी तरफ़ गैस पे मैंने एक पैन चढ़ाया है, इसमें हम डालेंगे दो से तीन चम्मच ऑयल। किसी भी ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। ऑयल जब गर्म हो जाए तब इसमें हम डालेंगे लहसुन। तो लहसुन का मैंने यहाँ पे पूरा एक बंडल लिया है। आठ से दस कलियाँ लहसुन की ली है, जिसे मैंने बिल्कुल बारीक चॉप किया है। बिल्कुल बारीक बारीक आपको चॉप करनी है यहाँ पे। तो लहसुन को हम सौटे करेंगे जब तक कि इसका कच्चापन नहीं निकल जाता। इसका कलर चेंज नहीं करना है हमें। अब यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़े साइज़ का प्याज, जिसे भी बिल्कुल बारीक बारीक कट किया है मैंने। प्याज को भी इसी तरह से हमें दो से तीन मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर भून लेना है जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता और इसका कच्चापन नहीं निकल जाता है। प्याज और लहसुन पूरी तरह से भून चुका है, प्याज का कलर भी चेंज हो गया है और काफ़ी अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो अब यहाँ पे हम डाल देंगे ये हमारी टमाटो प्यूरी जो हमने तैयार करके रखी हुई है। और अब इस टमाटर प्यूरी को हमें पकाना है तो आपको मीडियम टू लो फ्लेम पर इसी तरह से चलाते हुए इसे पका लेना है। वैसे तो फ्रेंड्स हमने टमाटर को अच्छे से बॉईल कर लिया है, लेकिन हम जो बना रहे हैं उसको एक सॉस कंसिस्टेंसी देने के लिए हमें इसे थोड़ा सा पका के गाढ़ा करना ज़रूरी है। सॉस में अब बॉईल आने लगा है तो मैं इसमें डाल दूँगी रेड चिली फ्लेक्स। अगर रेड चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। साथ ही में मैं थोड़ा सा इसमें ओरिगेनो डाल दूँगी। अगर आपके पास पिज्जा मिक्स पड़ा है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। इससे क्या होगा ना, इसके अंदर बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आएगा। साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी मैं स्वाद अनुसार नमक। आप कम या ज़्यादा खाते हैं उस हिसाब से नमक डालिए। मैंने सिर्फ़ आधा चम्मच नमक का यूज़ किया है। और इसमें हम डाल देंगे सॉस। टमाटो केचप जो आता है वो हमें यहाँ पे डालना है। दो से तीन चम्मच टमाटो केचप डालना है। मुझे थोड़ा स्पाइसी पसंद है, इसलिए मैंने यहाँ पे कम डाला है। लेकिन अगर आपको ये सॉस स्पाइसी लग रहा है तो आप इसमें टमाटो केचप के साथ साथ थोड़ी सी शुगर भी ऐड कर सकते हैं तो उससे बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आएगा। फ्रेंड्स, pizza sauce होता है वो थोड़ा सा खट्टा, मीठा, तीखा, चटपटा सारे फ्लेवर्स होते हैं उसके अंदर, तो हमने इसमें सारे फ्लेवर्स ऐड किए हैं। साथ ही हमने जो लहसुन है, प्याज है, उसका भी बहुत ही बढ़िया सा एक फ्लेवर ऐड किया है इसमें। तो ये देखिए अच्छे से हमारी जो सॉस है वो पक गई है, थिक हो गई है। ठंडी होने के बाद थोड़ी सी और थिक हो जाएगी, तो अब इसको हम ज़्यादा थिक नहीं करेंगे। गैस की फ्लेम मैंने ऑफ कर दी है। ये देखिए इस तरह से इसमें हल्का हल्का बॉयल अभी भी आ रहा है और ये बिल्कुल बढ़िया एक सॉस के टेक्सचर में आ गया है। बस आपको ध्यान रखना है कि आपको इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है और बहुत ज़्यादा थिक नहीं करना है। तो ये देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ गया है। हमने कोई कलर ऐड नहीं किया है, लेकिन फिर भी इसके अंदर एकदम बढ़िया सा कलर आ गया है और लग रही है ना बिल्कुल मार्केट जैसी। सॉस को हमें पूरी तरह से ठंडा कर लेना है, तो मैंने आधे घंटे के लिए इसे इसी तरह से छोड़ दिया था और ये पूरी तरह से ठंडी हो गई है। और ठंडी होने के बाद में आप देख सकते हैं पहले से ही थोड़ी सी थिक भी हो गई है। तो अब आपको क्या करना है, कांच के या प्लास्टिक के कंटेनर में इसे स्टोर करके रखिए और इसे फ्रिज में आप रख सकते हैं। बाहर भी रख सकते हैं, लेकिन फ्रिज में रखेंगे तो ये ज्यादा समय तक चलेगा और आप इसे दो महीने तक स्टोर करके आराम से रख सकते हैं। लेकिन मैं गारंटी दे रही हूँ कि पंद्रह दिन के अंदर ये खत्म हो जाएगा। आपको जब भी कुछ बनाना हो, चाहे वो पिज्जा हो, चाहे आपको सैंडविच बनाना हो या आपको कुछ भी ब्रेड रोल या कुछ भी आपको ऐसा बनाना हो, उसमें आप इस चटनी का यूज कर सकते हैं। नॉर्मली अगर पराठे या रोटी के साथ भी आप इसको स्प्रेड करके बच्चों को दे देंगे तो इसे भी वो बहुत शौक से खाएँगे।
तो I hope you guys आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। देखा आपने इसे बनाना कितना आसान है और सिर्फ़ लिमिटेड इंग्रेडिएंट से ये बनके तैयार हो जाती है। तो आप इसे घर पे ज़रूर बनाइएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। तो मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसी अमेजिंग सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।